आप सब का एक बार फिर स्वागत है आज की प्रेस कांस्नस में जैसा कि आप जानते हैं दिन में एक बीक में हम दो बार प्रेस ब्रीफिंग करते हैं कोबिकी हलात को लेके मैं आज आपको बताऊं कि लास्ट वीक में जो भी कल हमारा खतम हुआ है एक अन प्रेजिदेंट चेंज देखा गया है लास्ट हफ्ते की बात करों में इसी दोरान हमारे पास 22 केसिस पाजिटिव थे और इस हफ्ते में हमारे पास 44 केसिस यह mostly credit तीन दिन को जाता है दो दिन लगातार जो है first and second day of the week जो कल खतम हुआ है उसमें हमारे 10-10 केस पाजिटिव आए थे और कल की डेट में इन परसुरात को लेट आवर्स में हमारे पास 15 केसिस पाजिटिव 17 केसिस पाजिटिव आए है तो यह तीन दिन की figure जो है majorly attribute करती है आपके जो 44 केसिस इस week में आए है यहां तक positivity rate का rate की बात करें last week में positivity rate जो था हमारा 0.33 जो इस week में भढ़के 0.66 exactly double इसका मतलब यह है कि हम test जो है almost उसी place पे कर रहे हैं लेकिन हमारे number of cases बढ़ने से यह positivity rate भड़ा है जो एक चिंता का विशे है जैसा कि आप ने पढ़ा होगा या सुना होगा experts यह believe कर रहे हैं कि अगर हम ने अपने आपको बचाया नहीं COVID appropriate behavior फालो नहीं किया तो third wave जो है आ सकती है और उसकी peak कहीं October में हो सकती है तो आज की date में हमारे पास 70 से 75 days है जिसमें हमें COVID appropriate behavior पे खास ध्यान देना है और साथ-साथ जो vaccination है उस पे major stress करेंगे क्योंकि vaccination जब तक नहीं लगेगी तब तक हम अपने आपको नहीं बचा सकते अट-लिस्ट यह नहीं है कि vaccination से जो जिन लोगों को vaccination हुई है वो positive नहीं हुए है उनमें भी लोग positive हुए है ऐसी बात नहीं है लेकिन कम है वो बहुत कम है और साथ में उसमें severity जो है वो बहुत कम हुई है किसी को hospital admit होनी की जो नहीं पड़ी है और आज हमें खुशी है कि आज हमारा एक भी patient जो है hospital में नहीं है इसके साथ साथ मैं आपको ये भी बता दूँ कि हमारा जो 750 LPM का जो oxygen generation plant है वो install हो चुका है ये लागया है एक अर दिन पर उस पर काम शुरू होगे next एक वीक में वो भी install करके जो 1500 LPM का हमारा first लाट था वो तियाब हो जाएगा जिसकी oxygen supply जो है pipeline supply जो है old hospital जिसको हमने covid hospital declare किया हुआ है जिसमें 70 beds है उनको immediately देगी जाएगी इसके साथ साथ हमारा PM Care Fund में 500 LPM का जो plant लगना है उसका civil work काफी तेजी से चल रहा है मैंने आए सिवा ही उसका मौइना किया और आने वाले एक हफते में वो भी civil works complete हो जाएगे